Hello friends, welcome to my channel Literary Love. Video शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Thom Gunn की famous poem On the Move के बारे में। इस पोएम की एक सबटाइटल भी है, मैन you got a गो, यानी दोस्त तुम्हें आगे बढ़ते रहना है, रुकना नहीं है। ये पोएम 1950s में जो motorcycle gangs थे उनके लाइफ के बारे में थी और इसे one of the best post war poems भी माना जाता है। ये पोएम 40 लाइंस की है और 5 स्टैंजाज में बांटी गई है। पोएट हमें इन motorcycle gangs के लोगों की ज़िंदगी के बारे में बताते हैं और हमें साथ ही ये भी समझाते हैं कि बिना किसी मकसद के ज़िंदगी बहुत बोरिंग हो जाती है। उसी मकसद की तलाश में ये मोटरसाइकिलिस्ट भी आगे बढ़ते जाते हैं। फ्रेंड्स, Thom Gunn का पूरा नाम था थॉमसन विलियम गन। उनका जन्म 29 अगस्त 1929 में हुआ था और उनकी डेथ 25 अप्रैल 2004 में हुई थी। वो एक इंग्लिश पोएट थे जिनकी शुरुआती पोएम्स की बहुत तारीफ़ हुई थी। उन्होंने कई फेमस लिटरेरी अवार्ड्स भी जीते हैं और उनके फेमस वर्क्स में My Sad Captains, On the Move, Street Song, The Man with Night Sweats, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। The blue jay scuffling in the bushes follows some hidden purpose. Friends, blue jay एक बर्ड है जिसे हम नीलकंठ कहते हैं। तो पोएट बता रहे हैं कि नीलकंठ जो कि झाड़ियों में लड़ रहे थे या चहचहा रहे थे, उनके पास भी कोई खास मकसद है जो हमें नहीं पता है। वो उसी मकसद के लिए लड़ रहे हैं। And the gust of birds that spurts across the field, और पक्षियों का वो झुंड जो खेतों में उड़ता है, उनके पास भी एक खास मकसद होता है। The wheeling swallows has nested in the trees and undergrowth. Friends, swallows भी एक तरह के पक्षी होते हैं। तो पोएट कह रहा है कि उन उड़ते हुए स्वैलोज को देखकर जो पेड़ों में और उनके पास की झाड़ियों में अपने घोंसले बनाते हैं और उन्हीं घोंसलों में रहते हैं, उन्हें देखकर भी पता चलता है कि उनके जीवन में भी एक पर्पस है, एक मकसद है। सीकिंग देयर इंस्टिंक्ट और देयर पॉइज और बोथ। यहाँ पर फ्रेंड्स, अब पोएट motorcycle गैंग के लोगों के बारे में बात कर रहा है। तो वो कहता है कि ये मोटरसाइकिलिस्ट जो भी करते हैं वो अपने इंस्टिंक्ट यानी अपनी मूल प्रवृत्ति से करते हैं या अपनी ज़रूरत के कारण करते हैं। उनके हर काम का मुख्य कारण यही होता है।
One moves with an uncertain violence, यानी कि उनमें से एक इतनी स्पीड में बाइक चलाता है, इतनी तेज़ी से चलाता है कि पोएट को डर है कि वो आगे जाकर किसी दुर्घटना का शिकार ना हो जिससे किसी को चोट पहुंचे। Under the dust thrown by a baffled sense, यानी कि उसके तेज़ी से बाइक चलाने के कारण चारों तरफ धूल उड़ रही है और ऐसा लग रहा है कि वो मोटरसाइकिलिस्ट जो बाइक चला रहा था वो क्रेज़ी है, सनकी है, उसके पास कोई मकसद नहीं है। और the dull thunder of approximate words, या उसके शब्द जो खुद उसके बाइक की आवाज़ में डूब गए हैं। उस बाइक की आवाज़ बिल्कुल बादल के गरजने की तरह है और उसकी आवाज़ में उस मोटरसाइकिलिस्ट के शब्द ठीक से सुनाई नहीं दे रहे हैं। On motorcycles up the road they come, यानी मोटरसाइकिल पर बैठे हुए वो सड़क पर आते हैं। Small black as flies hanging in heat the boys, और वो बहुत दूर से दिखाई दे रहे हैं इसलिए वो बहुत छोटे नज़र आ रहे हैं और उनके काले रंग के जैकेट्स उस गर्म हवा में उड़ रहे हैं। वो बिल्कुल मक्खियों की तरह नज़र आ रहे हैं और उनका ये झुंड जो है उन लड़कों का, वो मोटरसाइकिल्स पर घूमता है, वो बाइकर गैंग है। यानी कि दूर से देखने पर वो बिल्कुल किसी मक्खियों की तरह नज़र आ रहे हैं और वो बाइकर्स गैंग हैं। Until the distance throws them forth, और ऐसा तब तक लगता है जब तक वो उस दूरी को पार कर पास आ नहीं जाते हैं या आगे नहीं बढ़ जाते हैं, तब तक उनका साइज़ बड़ा नहीं लगता है, वो दूर से देखने पर मक्खियों की तरह लगते हैं। Their hum bulges to thunder held by calf and thigh, और जो आवाज़ उनके दूर रहने के कारण बहुत ही धीमी लग रही थी, बहुत फीकी थी, अब वो ज़ोरदार गरजने की आवाज़ बन गई है, क्योंकि वो मोटरसाइकिलिस्ट पास आ गए हैं और ये आवाज़ उनके पैरों के कारण हो रही है, क्योंकि वो पैरों से ही मोटरसाइकिल्स के उन हिस्सों को कंट्रोल कर रहे हैं। इन गॉगल्स डॉन्ड इम्पर्सनैलिटी, और उन्होंने गॉगल्स लगाए हैं जो उनकी पर्सनैलिटी को, उनके व्यक्तित्व को और ताकतवर दिखाते हैं और स्टाइलिश दिखाते हैं। In gleaming jackets trophied with the dust, और उन्होंने चमकते हुए लेदर जैकेट्स पहने हैं जो धूल से ढके हुए हैं, मगर इस बात से उन्हें कोई परेशानी नहीं है, उल्टा वो उस धूल को अपनी जीत का तोहफा मानते हैं।
They strap in doubt by hiding it robust. और उनके मन में कई तरह के डाउट्स हैं कि उनका मकसद क्या है, उन्हें कहाँ जाना है, मगर वो उन सभी संदेह को, उन सभी डाउट्स को अच्छी तरह छुपा लेते हैं। And almost hear a meaning in their noise. और अपनी मोटरसाइकिल से आने वाली इस आवाज़ को इंजॉय करते हैं और उसमें एक मीनिंग ढूंढते हैं, एक मकसद ढूंढते हैं। Exact conclusion of their hardiness has no shape yet. और वो कितने मजबूत हैं या कितने कठोर हैं, यानी वो कितनी परेशानियां सह सकते हैं, इसके बारे में अभी कुछ ठीक से हमें पता नहीं चला है, हम नहीं जानते हैं। But from known whereabouts they ride direction where the tyres press. मगर हमें इतना पता चला है कुछ लोगों से कि जिस दिशा में उन मोटरसाइकिल से के पहिए मुड़ते हैं वो उसी दिशा में आगे बढ़ते हैं, यानी जहां उनका मन करता है वो उसी दिशा में आगे बढ़ते चले जाते हैं। They scare a flight of birds across the field. और वो अपने रास्ते में एक पक्षियों के झुंड को डरा देते हैं जो खेतों के पास थे। Much that is natural to the will must yield. और जो भी उनके मन में आता है, जो भी उनकी इच्छा होती है, वो वही करते हैं। यानी हमारी प्रकृति, हमारा स्वभाव हमारी इच्छा के अंदर होता है, हम उस पर काबू कर सकते हैं। Men manufacture both machine and soul. यानी कि इंसान मशीन भी बनाते हैं और अपनी सोल, अपनी आत्मा को भी वो खुद ही बनाते हैं। दोनों ही उसके हाथों में रहते हैं और वो अपनी इच्छा के मुताबिक उन्हें बदल सकता है। यानी हम अपने द्वारा किए कोई भी काम का दोष दूसरे पर नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि वो हमारी अपनी चॉइस होती है। And use what they imperfectly control. और वो उन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं जिन पर उनका पूरी तरह काबू नहीं है, यानी वो चीज़ें उनके बस में नहीं है, वो उन्हें ही पाने की कोशिश करते हैं। To dare a future from the taken routes. और ऐसा वो उस उम्मीद में करते हैं कि जो रास्ता उन्होंने अपने लिए चुना है वो उस पर एक अच्छी ज़िंदगी पा सकें और अपना भविष्य बना सकें। यानी कि ये मोटरसाइकिलिस्ट जो हैं, इनके दिमाग में बहुत कुछ चलता है, लेकिन ये वही करते हैं जो उनका मन करता है। वो अपनी इच्छा और अपनी प्रवृत्ति के हिसाब से ही कोई फैसला करते हैं और उन्हें उसी मकसद की तलाश होती है।
It is a part solution after all. मगर ये कोई पूरा जवाब नहीं है, ये सिर्फ उस जवाब का एक हिस्सा है। इससे बस उनकी थोड़ी सी मुसीबत ही दूर होगी। One is not necessarily discord on earth, यानी कोई व्यक्ति धरती पर उदास हो या असहमत हो ये ज़रूरी नहीं है। यानी उसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि वो अपनी ज़िंदगी से नाराज़ हो, ना खुश हो, वो अच्छाई और खुशी ढूंढ सकता है। और डैम्ड बिकॉज हाफ एनिमल, या उसे कोई शाप मिला है या उसे कोई पसंद नहीं करता क्योंकि वो आधा जानवर है या उसमें जानवरों का स्वभाव है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। यानी इस धरती पर ये ज़रूरी नहीं है कि लोग नाखुश ही हों अपने आप से या उन्हें लोग पसंद ना करें, हम इसे बदल भी सकते हैं। One lacks direct instinct because one wakes afloat on movement that divides and breaks. यानी जब हम जागते हैं तो हम एक मोशन में या एक गति में रहते हैं जहाँ हम टूट जाते हैं या अलग हो जाते हैं। यानी कि जो रास्ता होता है वो इतनी मुश्किलों से और कठिनाइयों से भरा हुआ होता है कि हमारी हिम्मत जवाब दे देती है, हम टूट जाते हैं, मगर फिर भी हमें आगे बढ़ते रहना होगा क्योंकि जब हम अपने मकसद पे पहुंचेंगे तो इन बातों का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। One joins the movement in a valueless world, यानी एक मोटरसाइकिलिस्ट इस दुनिया में रहता है और बिना किसी मकसद के, बिना किसी ज़रूरत के जीता है। उसके जीवन का कोई एम नहीं है, कोई मकसद नहीं है। Choosing it till both hurler and the hurled, और वो इस जीवन को चुनता है तब तक जब तक कि वो और उसका ग्रुप, यानी जिन्होंने उसे अपने ग्रुप में शामिल किया है, वो दोनों। One moves as well always toward toward. और ऐसा तब होता है जब एक आगे बढ़ता है तब तक जब तक दोनों एक दूसरे के ओर नहीं बढ़ जाते हैं, दोनों एक दूसरे के साथ नहीं हो जाते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर पोएट हमें बता रहा है कि हमें अपने मकसद तक पहुँचने का रास्ता तब तक नहीं मिल सकता जब तक हम खुद कोशिश न करें। अगर हम अपना समय यूं ही बर्बाद करेंगे, यूं ही इन बाइकर्स की तरह भटकते रहेंगे बिना कुछ सोचते हुए, तो हम कभी भी अपना मकसद पा नहीं सकेंगे, हमारे ज़िंदगी का कोई अर्थ नहीं रहेगा। A minute holds them who have come to go, यानी वो एक मिनट के लिए रुकते हैं, उससे ज़्यादा वो नहीं रुक सकते। वो यहाँ आए हैं ताकि वो आगे बढ़ सके। ये इन मोटरसाइकिलिस्ट की सोच है। The self denied astride the created will, यानी वो खुद को साबित करना चाहते हैं, अपने मकसद को पूरा करना चाहते हैं। ये जज्बा उनके अंदर भरा हुआ है और वो इसी इच्छा को लेके वो आगे बढ़ते जाते हैं। They burst away, the towns they travel through are home for neither birds nor holiness. यानी वो शहर जहाँ से वो गुज़रते हैं वहाँ ना चिड़ियों की चहचहाहट है और ना ही कहीं भगवान का जिक्र है। यानी वहाँ जीव जंतु नहीं हैं और इंसानों के अंदर से भगवान के लिए आस्था भी ख़त्म हो चुकी है। For birds and saints complete their purposes. मगर उनकी ज़िंदगी का जो मकसद है वो चिड़ियों और संतों से ही पूरा होता है। वो मोटरसाइकिलिस्ट चिड़ियों की तरह आज़ाद होकर उड़ना चाहते हैं और साधु संतों की तरह ज़िंदगी के रहस्य से आगे बढ़ना चाहते हैं। At worst one is in motion. यानी जब कोई मोटरसाइकिलिस्ट अपने सबसे बुरे हालात में होता है तो वो आगे बढ़ता चाहता है, वो रुकना नहीं चाहता है। And at best reaching no absolute in which to rest. और जब वो अच्छे हालातों में रहता है तो भी वो किसी जगह रुकना नहीं चाहता है, बल्कि वो अपनी यात्रा को एंजॉय करता है और उसे आराम की ज़रूरत नहीं होती है। One is always nearer by not keeping still. और उसका यही मानना होता है कि जब कोई कभी रुकता नहीं है बल्कि और आगे बढ़ता चला जाता है तो वो अपने मंजिल के और भी करीब पहुंच जाता है। इन मोटरसाइकिलिस्ट गैंग का भी यही मानना है। तो फ्रेंड्स, ये थी poem On the Move by Thom Gunn. ये पोएम बस हमें यही सिखाती है कि चाहे जो भी हो, हमें अपने मंजिल से भटकना नहीं है, अपने मकसद पे ध्यान देना है और उन मोटरसाइकिलिस्ट गैंग की तरह हमेशा आगे बढ़ते जाना है।